बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, six five x square minus four minus eight x. सबसे पहले इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लें, तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर लिखेंगे, फिर एक्स वाला टर्म एट एक्स और माइनस फोर। आप ध्यान दें फोर आपको दिख रहा है, इसके फैक्टर होंगे two and two prime factor, और ये वाला फाइव। अब बच्चों इनके ऐसे दो पेयर बनाने हैं, इनके दो पेयर ऐसे बनाने कि माइनस करने पर एट आए, तो आपको दिख रहा होगा टेन माइनस टू, तो आप यहाँ लिखने वाले हैं five x square minus ten minus two eight मिल गया। यहाँ ब्रैकेट ओपन कर लें, तो minus ten x minus minus plus two x और माइनस फोर। बच्चों यहाँ पर फाइव एक्स कॉमन दिख रहा है आपको, बचेगा एक्स माइनस टू। यहाँ टू कॉमन दिख रहा है, बचेगा एक्स माइनस टू। अब एक्स माइनस टू आपने कॉमन ले लिया, क्या बचेगा फाइव एक्स प्लस टू। पहली condition when x minus two is equal zero, it implies that x is equal to, इसको आपने सपोज कर लिया alpha. Second, when five x plus two is equal zero, या आप कहेंगे five x is equal minus का टू, और it implies that x is equal minus two by five, और इसको कहेंगे आप बीटा। अब आपको जो रिलेशनशिप है उसको वेरीफाई करना है, तो वेरिफिकेशन, दोनों रिलेशन यहाँ पे वेरीफाई करनी है आपको। फर्स्ट बच्चों आपको पता है alpha plus beta is equal minus b upon a. Alpha जो कि टू है और beta minus two by five. B बच्चों क्या होता है, जो एक्स का कॉफिशिएंट है, जो एक्स के साथ है माइनस एट, वो बी होता है, और ए होता है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट जो कि फाइव है। यहाँ एलसीएम ले लेंगे आप फाइव, फाइव टू ज़ा टेन माइनस टू, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एट बाई फाइव, आपको मिल गया eight by five is equal eight by five. पहले रिलेशनशिप वेरीफाई हो गई है। बच्चों नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, alpha into beta is equal c upon a. Alpha जो कि टू है, beta minus two by five is equal c बच-, बच्चों होता है कांस्टेंट टर्म जो कि माइनस का फोर है, और ए एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट जो कि फाइव है। आप ध्यान दें टू टू जा फोर, तो minus four upon five is equal minus four upon five. आप देख सकते हैं सेकेंड रिलेशनशिप भी यहाँ पर आसानी से वेरीफाई हो गई है। और इसी के साथ बच्चों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन है four x square sorry two x square minus eleven x और प्लस फिफ्टीन। ये बच्चों यहाँ ध्यान दें, फिफ्टीन को आप लिख सकते हैं three into five prime factor, और बच्चों यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ टू है, इस टू को भी लेंगे आप। अब इसके दो पेयर ऐसे बनाने हैं कि प्लस करने पर इलेवन आए, तो थ्री टू जा सिक्स और ये फाइव इलेवन हो जाता है। यानी आप क्या करने वाले हैं, two x square six plus five eleven plus fifteen, bracket open करेंगे, two x square minus six x minus five x plus fifteen. बच्चों ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है, दोनों के साइन चेंज कर देगा, दोनों पॉजिटिव थे ब्रैकेट के अंदर, अब दोनों निगेटिव हो गए। पहले पेयर में टू एक्स कॉमन है, एक्स माइनस थ्री बचेगा, minus five common, x minus three. जब आप माइनस कॉमन लेते हैं तो दोनों के साइन चेंज होते हैं, ये पॉजिटिव हो गया और ये हो गया निगेटिव। बच्चों यहाँ पर x minus three आपको कॉमन दिख रहा है, बचा टू एक्स माइनस फाइव। अब यहाँ पर फर्स्ट केस आप क्या लिखेंगे, when x minus three is equal zero it imply that x is equal three, इसको आप सपोज कर लेंगे alpha. When two x minus five is equal zero और it imply that two x is equal five, या आप कहेंगे x is equal five by two. बच्चों बढ़ते हैं वेरिफिकेशन की तरफ, इसको बीटा मान लिया हमने। वेरिफिकेशन देखिए चीज़ें बहुत आसान हैं और ज़्यादा आसान बनाना आपके ही हाथ में है। जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे चीज़ें उतनी ही आसान आपको लगने वाली हैं। तो बढ़ते हैं वेरिफिकेशन की तरफ। पहला alpha plus beta is equal minus b upon a आपको वेरीफाई करना है। दूसरा alpha beta is equal c upon a. बच्चों अल्फा थ्री है और बीटा फाइव बाई टू है। बी क्या होता है, जो एक्स का कॉफिशिएंट है वो बी होता है, तो माइनस के इलेवन। ए होता है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट जो कि टू है। यहाँ एलसीएम लेंगे आप टू, तो आएगा थ्री टू जा सिक्स और फाइव, माइनस माइनस प्लस हो गया इलेवन बाई टू, ये आ गया eleven by two is equal eleven by two. बच्चों वेरिफिकेशन हो गया पहला।
सेकंड, अल्फा आपका थ्री है और beta five by two. C होता है कांस्टेंट टर्म जो कि फिफ्टीन है, ए होता है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट जो कि टू है, फाइव थ्री ज़ा fifteen by two is equal fifteen by two. बच्चों यहाँ पर सेकंड रिलेशनशिप भी आपने वेरीफाई कर दी है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट, अरे ये तो वही क्वेश्चन जो बहुत परेशान करता है, रूट वाला। चलिए देखते कैसे करेंगे। आप ध्यान दें, यहाँ रूट थ्री लिखा हुआ है, मल्टीप्लाई करेंगे इस टू रूट थ्री को। बच्चों यहाँ कितना आ गया, यह आ गया आपका root three into root three three और टू। अब ध्यान दो, आपको इनको ऐसे दो पेयर में तब्दील करना है, बदलना है कि प्लस करने पर फाइव है, तो आ तो रहा है फाइव, लिख लेते हैं। तो आप यहाँ लिखने वाले हैं two root three x square five two plus three, bracket यहाँ पर ओपन करेंगे, माइनस दोनों को निगेटिव कर देगा, two root three x square minus two x और माइनस का three x plus root three. बच्चों ध्यान दें, यहाँ पर टू कॉमन दिख रहा है और एक्स भी कॉमन है, तो टू एक्स कॉमन ले लिया, बचा रूट थ्री एक्स माइनस का वन। बच्चों यहाँ कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है, लेकिन इस थ्री को हम root three into root three तो लिख सकते हैं ना भाई, root three into root three three होता है, तो इस थ्री को हमने रूट थ्री रूट थ्री लिख लिया। अब रूट थ्री कॉमन मिल जाएगा, इसको ऐसे ही नोट कर लिया आपने, रूट थ्री कॉमन ले लिया आपने माइनस का, माइनस कॉमन तो साइन चेंज कर देगा, यहाँ बचेगा रूट थ्री एक्स माइनस हो जाएगा वन। बच्चों अब कॉमन क्या दिख रहा है, root three x minus one, बचा क्या two x minus root three. है ना आसान, ध्यान से देखिए, आसान लगेगा आपको। इन वीडियोस को बार बार देखें, लिख कर प्रैक्टिस करें, और चीज़ समझ में ना आए तो बार बार देखने से चीज़ें क्लियर होती हैं, इसलिए वीडियो को बार बार ध्यान से देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इसको और कैसे बेहतर कर सकते हैं, इसके लिए आप हमें सुझाव ज़रूर दें। बच्चों पहली condition, when root three x minus one is equal zero, बच्चों यहाँ से मिलने वाला है root three x is equal one, तो यहाँ से मिलने वाला है x is equal one upon root three, और इसको हमने कह दिया अल्फा।
दूसरी condition when two x minus root three is equal zero, तो यहाँ से मिलने वाला है two x is equal root three. बच्चों यहाँ से मिलने वाला है x is equal root three by two, इसको हमने मान लिया बीटा। अब जो रिलेशनशिप है पहली, alpha plus beta is equal minus b upon a, इसको वेरीफाई करते हैं। अल्फा आपका वन बाई रूट थ्री है, बीटा आपका रूट थ्री बाई टू है, इज इक्वल माइनस बी क्या होता है बच्चों, तो बी होता है जो एक्स के कॉफिशिएंट एक्स के साथ हो यानी माइनस का फाइव, ए होता है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट यानी टू रूट थ्री। बच्चों यहाँ टू रूट थ्री आप एलसीएम लेंगे तो टू इधर आएगा और root three into root three three, minus minus plus हो जाएगा five upon two root three. आप ध्यान दें five upon two root three is equal आ गया है five upon two root three के। तो पहले रिलेशनशिप वेरीफाई हो गई है। Second, alpha into beta is equal c upon a. Alpha one by root three है, बीटा आपका रूट थ्री बाई टू है। बच्चों सी होता है कांस्टेंट टर्म जो कि रूट थ्री है और ए होता है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट यानी टू रूट थ्री। आप ध्यान दें root three upon two root three is equal root three upon two root three. और इस तरह से आपने सेकंड रिलेशनशिप को भी वेरीफाई कर दिया है। बच्चों आसान सा क्वेश्चन था और इसी के साथ बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन है four x square minus four x और प्लस वन। बच्चों यहाँ पे वन को ऐसे ही लिखेंगे और इस फोर को लिख सकते हैं टू इंटू टू। और अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस फोर एक्स स्क्वायर को हम टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, इस वन को हम वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और आगे माइनस टू ए और बी बना सकते हैं। ये फॉर्मूला बन गया a square plus b square minus का टू ए बी। इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो बच्चों ये क्या लिखा है, टू एक्स माइनस वन के होल स्क्वायर का फॉर्मूला। आप चाहें तो फैक्टर भी कर सकते हैं, टू और टू फोर होता है, प्लस करने पर फैक्टर से भी हो जाएगा। पहली condition when two x minus one is equal zero, it implies that two x is equal one. बच्चों यहाँ से आपको एक्स इज इक्वल मिल गया वन बाई टू, ये आपका अल्फा हो गया। सिमिलरली स्क्वायर था तो दूसरा रूट भी आपको सेम मिलेगा, x is equal one by two, ये आपका हो गया बीटा। आप चाहें तो इसको डिटेल से भी लिख सकते हैं या इस तरह से ही लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको रिलेशनशिप वेरीफाई करना है, तो वेरिफिकेशन करते हैं बच्चों। तो पहले relation alpha plus beta is equal minus b upon a. Alpha one by two है और बीटा भी वन बाई टू है। बच्चों बी होता है एक्स का कॉफिशिएंट जो कि माइनस का फोर है, ए होता है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट जो कि फोर है। हाफ हाफ वन हो गया, minus minus plus four upon four one. तो एक रिलेशन से वेरीफाई आपने बहुत आसानी से कर दी है। और सेकंड देखते हैं, तो alpha into beta is equal c upon a, alpha one by two है, बीटा भी वन बाई टू है, सी होता है कांस्टेंट टर्म जो कि वन है, और बच्चों ए एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट होता है जो कि फोर है, तो one by four is equal one by four. ये रिलेशनशिप भी आपने वेरीफाई कर दी है। बहुत आसान सा क्वेश्चन था।